Good morning of <coughs> good morning student of class 4th. I am Nita Joshi from TT Public School. Today we are going to continue chapter 6 moving in. कल मैंने आपको पेज नंबर 76 और इसका इंट्रोडक्शन एक्सप्लेन किया था। आज मैं आपको इसका पेज नंबर 77 एक्सप्लेन करूंगी। ये आपकी इंग्लिश की बुक है, class 4। So please students open your book and pay attention. जब भी मैं बुक रीडिंग करती हूँ आप सारे बच्चे बहुत अच्छे से ध्यान देंगे और जो कोई वर्ड आपको नहीं आ रहा है उसको अंडरलाइन करेंगे और घर पर बुक रीडिंग करने की कोशिश करेंगे, जिससे आपकी रीडिंग भी अच्छी होगी। और जब भी टाइम मिले आप रोज़ एक पेज राइटिंग भी करेंगे, जिससे आपकी बुक रीडिंग और राइटिंग दोनों अच्छी होगी। लेट्स स्टार्ट। अब हम ये स्टार्ट कर रहे हैं page number 77। Up in the attari, sorry, up in the attic mother put up another sheet that Mary and Laura could hang their clothes behind. माँ ने अटारी में एक चादर बिछा दी है जिसके पीछे लॉरा और मैरी अपने कपड़े टांग सके, <coughs> लटका सके कपड़े जो अपन कहीं बाहर से आते हैं और कपड़े टांगते हैं ना। तो the house was beautiful when mother had finish the pure white curtain were looped back on each side of the clear glass window. The, uh, the wall cut were all clean with penny sm-, smelly board and the ladder going up to the attari. जब माँ ने सारा काम कंप्लीट कर लिया तब <clears throat> घर सुंदर लग रहा था। खिड़कियां और दरवाजों के पीछे लूप लगे थे, जो हैंगर होते हैं ना उनको कहते हैं, ठीक है। दीवारें साफ सुथरी थी, दीवारों पर बोर्ड लगे थे, सीढ़ियां अटारी तक जा रही थी। Mother spread a red checks cloth on the table and on it she set the shining clean lamp. Two bench stood nearby the table. माँ ने मेज पर लाल साफ कपड़ा बिछा दिया था और उसके उस पर कैंडल्स भी लगा दिए थे। टेबल के आसपास दो बेंच रखी थी। Finally father hung the bracket on the wall by the front <coughs> window and mother placed the little china shepherd dress on it.
लास्ट में पापा ने क्या किया था? वहाँ पर दीवार के सहारे एक बेंच रख दी थी। उस बेंच पर फादर के पास एक पहले से ही स्टेचू था। कौन सा स्टेचू था? जो मवेशी गर्ल होती है ना, जो से <coughs> सॉरी सेपर्ड होते हैं, जो गाय, भैंस, बकरी चराते हैं, उस गर्ल की एक स्टेचू पहले से बनी मतलब थी उनके पास, जो वो कभी क्रिसमस के लिए लाए थे। Father had covered the wood brown bracket with star and vine and flower for mother's Christmas long ago. The little shepherdess shepherdess with golden hair, blue eyes and pink cheeks stood on it. She wore a little apron and shoes and her dress was lace with golden ribbon. She had traveled to many places, but she was neither broken nor scratched. She was the same little shepherdess, smile the same smile, smiling the same smile. अब वो स्टेचू पापा के पास पहले से पड़ा था, जिसके गोल्डन हेयर थे, ब्लू आईज थी और उसकी ड्रेस गोल्डन रिबन से बनी हुई थी। वो स्टेचू पापा ने उस टेबल के ऊपर लगा दी थी। उसके और सबसे बड़ी बात क्या थी? उसके eyes pink cheek stood on his she wore a little apron and shoes and her dress was lace with golden ribbon. उसकी ड्रेस गोल्डन रिबन से बनी हुई थी। और सबसे बड़ी एक बात थी कि वो इतनी जगह ट्रैवल करके आई थी, फिर भी न तो वो टूटी थी और न ही उस पर एक भी खरोच आई थी। स्कैर यानी स्क्रैच यानी खरोच आना, ठीक है ना? तो ना ही उसके ऊपर कोई खरोच आई थी और ना ही वो अभी तक टूटी थी। She was the same little shepherdess, यानी अभी तक वो ऐसी की ऐसी स्टेचू थी, उस पर कोई खराबी नहीं हुई थी। सबसे बड़ी बात, और वो स्माइल कर रही थी, सिर्फ स्माइल कर रही थी, ठीक है। तो ये आपका पेज नंबर हो गया सेवेंटी सेवन कंप्लीट। अभी मैं आपको page number seventy eight explain कर दूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जिसके बाद आपका ये लेसन हो जाएगा कंप्लीट। उसके बाद हम इसकी एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, जब भी आपको टाइम मिलेगा सबसे पहले आपको पेज राइटिंग भी करनी है और बुक रीडिंग भी करनी है, ठीक है। Have a good day.